चलिए जल्दी से चांते हैं टेरा कोटा जोलरी में क्रिम बीड और क्रिम कवर का क्या यूज होता है ताकि वो चप्टा हो जाए और वही पे लोक हो जाए वही पे सिक्योर कर दे आपकी वायर को क्रिम कवर क्रिम बीड के उपर लगने वाला एक कवर जैसा होता है जिसको आप इस तरह से जेंटली प्रेस करेंगे तो वो बीड का फोम ले लेगा और अंदर आपका जो क्रिम बीड है वो सिक्योरली वही पे रहेगा इस तरह से आपको जोलरी असेंबल करना है अपको यही प्रोसेस रिपीट करना है यहां पर आपको जंपरिंग का यूज करना है ताकि आप अपनी डोरी अटेच कर सके यही प्रोसेस आपको रिपीट कर करना है क्रिम बीड को प्रेस करना है उपर क्रिम कवर लगा देना है यह प्रोसेस बहुत इजी है इसमें कोई रोकेट साइस नहीं है आप एक बार करोगे तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा तो प्लीज ट्राइट एंड वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शे सब्सक्राइब